है वेल्कम बैक तो मैं चैनल फ्रेंड ऌजोग की विडियो में हम हाई इंपट क्या होता है इसके वादे में बात करेंगे हाउं तो अगर आपको पता करना है हाई इंपट क्या यूज है इंप्लिफाइर में और यहार सी इंपुट से डिफरेंट कैसे है तो वीडियो को स्टार्टिंग से अंट तक पूरी देखिएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह दो आप पॉइंट देख रहा हूंगे दो सॉकेट्स हैं यह how Lambious Utah को पता ही नहीं होता कि इनका यूज क क्या है अंदर और हमों कर दो हैं लिए आप एक हैं तो हमारे जो स्टीरियो से अंप्लिफ़ाइर को हम सांड का इन्पुट देते हैं व Behind हम आडसी केबल से देते हैं विफरें यह इनमें लग जाती है और worn वार्दव को sound का input हम RC cable के थ्रू देते हैं बट एक और option हमारे पास होता है जो कि हमें पता नहीं है high input का तो ऐसे ऐसे ये दो plugs amplifier के साथ ही box में ही निकलते हैं वर्नाप जहां से amplifier purchase करें अगर ना हो तो उनसे लें ये जरूर लेने चाहिए ये high input के लिए यूज होते हैं इसमें एक में चार चार वायर होते हैं और ये इस तरीके से लगता है यहां पर अब हमें इसमें अगर हम high input दे रहे हैं audio का तो RC cable की कोई requirement नहीं है RC cable में बहुत सारी problems आती है, humming की sound आ जाती है, RC cable खराब हो जाती है उन सारी problems से बचने के लिए ये बहुत अच्छा option होता है high input का ओके friends इसमें दोनों में RC input और high input में एक और major difference है RC input जो होता है वो 3V तक work करता है, 3V तक, 1V, 2V, 2.5V, 3V और high input जो होता है हमारा वो 15V, 16V, 20, 25V, 24V तक भी वो work करता है high input क्योंकि high input जो होता है वो हमारे stereo में जो car के चारो doors के लिए चार speaker के wires जा रहे होते हैं जो speaker चलाते हैं वो वाले wire इन plugs में connect होते हैं और तब ये amplifier में input देते हैं एक तरीके से वो speaker का input है जो की हमारा amp ले रहा है ना कि RC input तो अब मैं आपको इसकी connection बता लेता हूँ आप कैसा कर सकते हो बहुत easy fitting है इसकी कुछ नहीं करना बहुत simple है तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक और इसका बहुत बड़ा हमें benefit मिल जाता है जो कि अगर आप अपनी कार में एक mono amplifier एक four channel amplifier इंस्टॉल कर आ रहे हो तो चार RC input इसको चाहिएंगे चार channels के लिए दो RC input इसको भी चाहिएंगे four channel amplifier को भी हमारे यह आप देख सकते हैं तो total हमें छे channel RC के चाहिएंगे पर हमारे stereo के पीछे जो हमें मिलते हैं वो सिर्फ mostly जो stereo होते हैं उनमें एक मिलता है एक RC का output मिलता है जिसको हमको split करके तीन pair यानि की छे करने पड़ते हैं चार इसके लिए दो mono amp के लिए तो अगर आप high input दे दोगे high input आप यहां से दोगे इसके बीछे यह आप देख रहे हैं यह one two three four और इसी के नीचे ही चार और टोटल यह eight है wires यह वाले wires चारो डोर्स के speaker चलाते हैं यह दो एक speaker के हैं तो यह चारो डोर्स के speaker के wires हैं यह हमारे high input के plug में यह वाले wire join होंगे थोड़ी सी wiring बढ़ा के तो एक speaker का यह हो जाएगा एक speaker का यह हो जाएगा ऐसी करके हमारे चार speaker के आठ वायर होंगे जो की high input का wire हमारा बन जाएगा stereo के speaker हो से high input के इसमें connect करके यह लखडी का piece मैंने अलग से लगाया हुआ है क्योंकि मैंने यह करा हुआ है कि चार speaker की जगा मैंने एक speaker के wire से चारो point को ही join करा हुआ है तो केवल एक speaker का wire है यह studio के पीछे से मैंने एक speaker का wire लिया और उसी से मेरे चारो channel amplifier के इन दो को लगाते ही start up हो जाते हैं तो अगर आप एक mono और एक four channel amp ले रहे हो तो आपका एक single RC cable से काम हो जाएगा अगर आप high inputs को दे दोगे high input के amplifier का input चला जाएगा high inputs से four channel amplifier का और mono amplifier का एक single RC cable amplifier stereo से amplifier में तो एक RC cable आपकी stereo से mono amp में जाएगी और stereo के चारो speaker के जो wires हैं वो आपके आ जाएगे इन plugs में join करेंगे आप उन्हें लेफ्ट राइट इस पर लिखा रहता है यह देखके और join करके सीधा आपको अपने इसमें केवल यह insert कर देना है दोनों तो आपका एक ही RC cable से mono amp चल जाएगा और high input से आपका four channel amplifier चलेगा जो कि sound quality भी RC से better देगा और आपको RC को 6 जगा split भी नहीं करना तो यह बहुत simple है और मैंने केवल एक speaker के wire से मेरी sound quality पर कोई फर्क नहीं है मैं अभी आपको चला के दिखाता हूँ कैसा चलता है यह तो यह बहुत simple option है high input का speaker के चारो wires चारो door speaker के जो wires stereo के पीछे होते हैं उनको आपको इन plugs में join कर देना है wire लंबा करके और इनको आपको अपने stereo में लगा देना है sorry amplifier में तो आपका amplifier को audio input stereo का पूरा मिलेगा और RC input से better मिलेगा तो आपको मैं अब इसकी testing गौर करके दिखा देता हूँ और एक बात और भी है एक last चीज अगर आप high input दे रहे हैं अपने four channel या two channel amplifier को तो हम जैसे घर में battery से कर लेते हैं या SMPS से computer के transformer से तो हमको ये ये वाला वायर लगाने की ज़रूद नहीं है remote wire अगर हम high input देते हैं तो ये remote wire की requirement खतम कर देता है ये प्लक करते ही बिना high input केवल आपको एक negative negative में लगाना है पॉजिटिव पॉजिटिव में लगाना है amplifier के और high input आप जैसे प्लक करेंगे अपने amplifier में आटमेटिक स्टार्ट हो जाएगा बिना remote wire center वाले की requirement के ओके फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि stereo से मैंने ये एक RC cable single mono amplifier में जॉइन करी हुई है ये stereo से जारी है mono amplifier में और ये जो इसके चारो डोर्स के speaker के wires हैं ये मैंने इन plugs में connect करे हुए है high input के और बिना किसी RC cable के cable high input 4 channel amp को गया हुआ है तो connection हो चुगा है speaker वगेरा सब इसमें connected है ये power supply है मेरी 130 amp की इसका video भी आपको link में मिल जाएगा ये मैंने खुदी बनाई है और आप इसे purchase भी कर सकते है सब woofers भी मेरे handmade है खुदी बनाता हूँ मैं इनको भी HC brand है हमारा और ये mids वगेरा हर सब कुछ खुद का ही बनाया हुआ है तो अब मैं आपको high input connection से इसको पूरा चला कर दिखाता हूँ हुआ है हुआ हुआ है नहां हुआ हयर राधर का अब मैं अब म Harm आारा ये को हुआ है क्या और राधर है झाल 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 झाल